हाई दोस्तों नमस्कार आए एक बर फिर से आपका स्वागत करते हैं आपके अपने चनल देवा एजुगेशन में और उम्मीद करते हैं में दोस्तों कि जो भी वीडियो हम आपके लिए प्रोवाइट करा रहे हैं वो आपके लिए काफी लाबकारी सिद्ध हो रही होगी तो हम पाँच सो कुष्टिनों की सांदार कुष्ट्रों की सांदार प्रस्टियों की ऐक स्रिंखला ला रहे है इस वीडियो में आप 500 उस questions उस प्रस्णों से रूबरू कराएंगे जो प्रस्ण कहीं न कहीं किसी न किसी exam में पूछे गए हैं तो मेरे दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को आउन रखें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होता रहे तो चलिए मेरे दोस्तों इसके पहले और भी वीडियो हम और भी वीडियो ग्रामल परिवेस ओम बिकास और बहुत सारे वीडियो हम बना चुके हैं अगर सब कुछ आपको देखना है तो आप जाकर प्लेलिस्ट से मेरे देवा एजुकेसन चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं और ये वीडियो लाने का उद्दे से मेरे दोस्तों यही है कि हमारे पास समय थोड़ा कम है और समय को देखते हुए जल्दी से अच्छा रिवीजन करने के लिए एक यही तरीका अच्छा है तो चलिए पहला क्विशन आपके स्क्रिन प्या चुका है और अरजुन पुरसकार किस वर्स सुरू हुए मेरे दोस्तों आपके बात बता दें कि वीडियो थोड़ी सी तेज चलेगी और मैं तेज बोलूँगा इसलिए आपको परिसान नहीं होना है तो देखिए अरजुन पुरसकार किस वर्स सुरू हुए तो मेरे दोस्तों 1961 में हुए चलते हैं आगे बढ़ते हैं भारत की मानक समय रेखा कौन से है मेरे दोस्तों 85.5 डिगरी पूरवी देशान तर रेखा नैनी जोकी इलहाबास से होकर गुजरती है नैनी इलहाबास से होकर गुजरती है मैकसे से पुरसकार पाने वाले पहरे भारती कौन थे मेरे दोस्तों तो यह जो आगे थे बिनोवा भावे जी थे आगे बढ़ते हैं कुश्चन नमर चार की तरप मोनलीशा किसकी बिस्व विख्याद पेंटिंग है मेरे दोस्तों लियोनार्दो दा विं भारत में हैं आगे बढ़ेंगे कोई धन भी धेख है या नहीं इसका फैसला कौन करता है मेरे दोस्तों लोक सबाका अध्यक्ष करता है अगला कुश्यन है मेरे दोस्तों अंतिम मुगल समराट कौन था मेरे दोस्तों बहादुर साह जफर दुतिय अंतिम मुगल समराट था तुम आपकोपड पूरी तरह प्रत्रिबंध लगाने वाला विश्यो का पहला देश कौन है तो मेरे दोस्तों, भुटान विश्यो का ऐसा पहला देश है, अगला बढ़ेंगे अगला क्कुश्य औगोडान किसी रचना है, मेरे दोस्तों, गोडान में उस्सी प्रेम चंद की होती है मेरे दोस्तों H1N1 नाम जीवानों से V60 से होती है राष्टिम्हधाता दिवस कग मनाये जाता है तो 25 वारत सरकार त fascinated theיפ सरकार का शायलता हुक हुषन भारत सरकार का समय्धानिक मुखिया कौन दिया गया मेरे दोस्तों कि मौलिक कर्तबे भी प्रथेक ब्यक्ति को दिया जाना चाहिए पंद्रामा कुछ अन्नम कानून को तोड़ने के लिए महादमा गाधी ने कौन सा अंदोलन शुरू किया तो सविने और अंदोलन काधी जी ने शुरू किया था चलेंगी अगले कहां इसती थे तो यह आपका चीता और गड़ में इसती थे तो बश ड१का सबसे लंबा सबसे लंबा रे ल्मारतारि ट्रानस साइवेरियन रूस में जोगी है निमून सोरी किन दो सहरों को जोड़ता है? देखिए 9400一 totally यहां से बिसों का सबसे लंबा है और यह ROOS में है और इसका नाम है Trans-Saberian तो यहां से तीन कुशन मन सकते हैं कि सबसे लंबा, लंबाई और कहां पे है तो यह तीन कुशन मन सकते हैं ये किन सेयरों को जोड़ता है मिरे दोस्तों, तो ये जोड़ता है सेंट पीटर बर्ग से बलादी वस्तिक को, किसे सेंट पीटर बर्ग से बलादी वस्तिक को ये मिरे दोस्तों जोड़ता है, अमर कंटक किस नदी का उद्गम अस्तल है, तो ये नर्वन्दा का उद्गम अस पहले इस्टिडिया कंपई ने पहली कारखाना लगाया था, आईने अकबरी को अबुल फजल ने लिखा है, किसमें? अबुल फजल ने आईने अकबरी नामक पुछतक लिखी, तेश्मा कुशन देखेंगे, बुली सब्द किस खेल में प्रयूक्त होता है, तो बुली सब्द में दोस्तों, पीठी उसा को कहा जाता है किसे Pitti उसा को, अगला कुश्चन पच्चिस Komahn, जीलो की नगरी कों सहा है, में दोस्तों, उदैपूर को, उदैपूर को जीलो की नगरी कहा जाता है, आगे बढ़ेंगे आरे समाज के स्थापना कभ और कहां की गई तो द सबसे प में दोस्तों मना जाता है अगला कुछ व्हें जनलों कहां जाता है अगला कुछ सेंट 29 नमबर किसके जनम दिवस को शिछा दिवस के रूप में मनाते हैं तो सही जवाब हो जाएगा मौलाना अभुल कलांम आज्याद मैं दोस्तों ये भारत के पहले सिक्षा मंतरी भी रहे हैं तो भारत के जो पहले सिक्षा मंतरी थे इनके जनम दिन को हम सिक्षा जिवस के रुप में मनाते हैं और वो आपके थे मौलाना अबुल कलाम एक बार फिर से भारत के पहले सिक्षा मंतरी थे ठिक याद कर लेजी अच्छे तरीके से भापा परमाडू अनुसंधान के अदर कहां इस दी थे तो यह अपका ट्रामबे मुंबई में है कहां पहें मुंबई में है अगला कुस्टन उन्नीस सो अठाइस में बार्दोली आंदोलन का नेत्रिक तो किस ने किया 33 खुष्टन स्क्रीन पर मुगलवंस के साबना किस ने की मेरे दोस्तों तो जरह ध्यां से 33 खुष्टन जेखिए मुगलवंस के साबना बाबर ने कि थी एकुझे तो परकार आगे बढ़ेंगे बाबर को टिक करके भारत की पहली महिला IPS अधिकारी कौन तो किरण वेदी भारत की पहली महिला आई पे सदिकारी थी, आगे बढ़ेंगे 35 कुश्चन, टीपू, कतक किस राजे का सास्तरी इनृत है में दोस्तों, कतक जो है आपका उत्तर परदेश का सास्तरी इनृत है में दोस्तों, टीपू सुल्दान की राजधानी कौन सी थी, 36 क कुश्चन देखिए, कि टीपू, जो टीपू सुल्दान एक सासत था, उसकी राजधानी कौन थी में दोस्तों, तो उसकी राजधानी थी, स्री रंग पट्टनम, क्या राजधानी थी, 37 कुश्चन, चाइना मैन सब्द की स्खेल से परियुथ होता है, चाइना मैन सब्द क 30 नाएं की तरब, डाइना मैट का उसका किस ने किया, तो अल्फरेड नोबल ने किया दिया, और इनी के नाम पे मेरे दोस्तों, अल्फरेड नोबल के ही नाम पे नोबल पुरसकार दिया जाता है, आगे बढ़ेंगे, बिसमिल्ला खा का संब्द किस बात देया अंतर से है, तो सहनाई से है, किस सहनाई से है, आउसकर प्रसकार का संब्द किस चेतर से है, तो आउसकर प्रसकार का संब्द मेरे दोस्तों, फिल्म से संब्दी थे, एर्स का पूरा क्या नाम है, एक आईडियस का फुल फॉर्म पूछ रहा है, तो हो जाएगा, एक्वाइड एम्यून Deficiency Syndrome, Acquired Immuno Deficiency Syndrome एड्स का पूरा नाम है, 43 कुश्चन देखेंगे मिद दोस्तों, जलियावाला बाग में गोला बारी का आदेस की जर्रिनल ने दिया था, तो माइकल ओ डायर ने गोला बारी का आदेस दिया था, पठना का प्राचीन नाम क्या है, तो पठना का प्राचीर नाम पाटली पुत्र है ठिक आगे बढ़ेंगे 45 कुश्चन दिल्ली में लाल किला किसने बनवाया तो सा जहां ने दिल्ली का लाल किला बनवाया था नेता जी अगला कुश्चन 46 नमर का कुश्चन में दोस्तों नेता जी सुबास राष्टी खेल सांस्तान कहां है तो यह आपका पटियाला में कहां पहे है आगे बढ़ेंगे आगा खाकप किस खेलते सम्मंदी थे तो यह आपका होंकी से है आगे बढ़ेंगे 48 वा कुश्चन बांधी पूर अभेरण किस राज में दोस्तों करनाटक में दोस्तों कैसे आपक कर रहेंगे कि psychiat कर रहे है कौन एक बंदी है जो नाटक कर रहे है आगे बढ़ेंगे भाप इंजन का आविस्कार किस ने किया तो जेम्स वाट ने किया रेडियो का आविस्कार किस ने किया तो इटली निमासी मार कोनी ने किया मार कोनी ने इट किसकी रेडियो का आविस्कार किया था मार कोनी ने आगे बढ़ेंगे किस भारती राज की राज राजवासा अंग्रेजी है तो नागा लेंड नागा लेंड की राजवासा क्या है अंग्रेजी है ठीक याद रखिए नागा लेंड की राजवासा अंग्रेजी है भारती राश्टी का अंग्रेज का प्रतम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था मेरे दोस्तों बदरुदीन तैयब जी बैदुरुदीन तैयब जी जो थे वो राष्टी भारती राष्टी कंग्रेस के परतम मुस्लिम अगधर्च हुए भारत के परतम ग्री मंत्री कौन थे तो वही बल्ला भाय पटेल जी जिने सरदार बल्ला भाय पटेल इनकी मूर्ती भी बनी है गुजरात में स्टेचू अफ लिवर्टी जो कि भारत की या विश्व की फिलान में सबसे उची मुर्ती है ठीक आगे बढ़ेंगे चगमर कुश्चन की तरफ संसार की प्रतम महिला प्रधान मंत्री कौन है तो सिरिमाओ भंडार नाय के जो कि सिरिलंका की पहली प्रधान मंत्री महिला है आ मैं दोस्तों अकबर ने दीन ए एलाए धर्म चलाया था उगते और डुपते समें सूर लल प्रतीत क्यों होता है तो औा इन दर्मेंगे कितने रंग तो साथ रंग आपको पताई है भूस्तिर ःफ उपग्रभक की प्रत्विस से उचाय कितनी होती है तो मैं दोस्तों 36,000 कि किलो मीटर होती है आगे बढ़ेंगे 60 साथ नमर के कुशन देखेंगे में दोस्तों साथ नमर के कुशन को देखेंगे चेचक के टीके की खोज किस ने की में दोस्तों एड़वर्ड जेनर ने की थी चेचक के टीके की खोज रेबिश के टीके की खोज तो लूई पास्चर ने बढ़ते हैं परासरब तरंगों की अबिति कितनी होती है में दोस्तों बीस हजार हटसर से ज्यादा होती है परासरब तरंगे की वज़े से ही रात में रात में चमगादर क्या करती है चमगादर डात में देख पाती है परमाड़ो बम की सिधान पर काम करता है में दोस्तों न हिर्दय की धर्ड़कन को नियर्थित करने के लिए कौन सा खंज आवस्यक है मेरे दोस्तों पोटैसियम ठीक तब पोटैसियम आपके हिर्दय की धर्ड़कन को नियर्थित करने के लिए आवस्यक है पेनिसलीन की खोज किसने की मेरे दोस्तों 67 कुस्यन देखिए मलेरिया की दबा कुनिन की इस पौद्धे से प्राप्त होती है, याद रखिए, मलेरिया की जो दबा है कुनिन जो सिनकोवा नमक पौद्धे से प्राप्त होती है, सिनकोवा से कुनिन नमकी दबा बनाए जाती है, जो मलेरिया की रोग में काम आती है, को ना कुनिन याद आपके common question है, बहुत आम question है, आगे बढ़ेंगे, मनुस जिन ने सबसे पहले किस जनतु को पालतु बनाया, कुट्ट्य को पालतु सबसे पहले मनुस ने बनाया था, ठीक, पहला जो दोस्त था, मनुस दिखा वो कुट्टा ही था, आगे बढ़ेंगे, अंतरिश यात्री को ब हमें बहुत ही ताकत देता है, नई वीडियो लाने के लिए, मिर दोस्तों, चलिए चोबतर्मा question, ATM का पूर्ण विस्तार क्या होगा, तो automatic tailor machine, ATM का पूर्ण विस्तार होगा, आगे बढ़ेंगे, question number 75, 75, संसत का संजुत अधिवेशन कौन बुलाता है, मिर दोस्तों, तो रा बाज को, वायो मंडल की कौन सी परत हमें सूरे से आने वाली ultraviolet क्रिणों से बचाती है, मिर दोस्तों, तो ये मिर दोस्तों, ओजोन परत हमें ultraviolet क्रिणों से बजाती है, जिसे हम पराबैगने क्रिणे भी कहते हैं, और ये मिर दोस्तों, पराबैगने क्रिणे अगर हमें अजमेर में है समराट असोक ने किस यूद के बाद बहुत धर्म ग्रहन कर लिया था तो वो था कलिंग यूद में जब खून खराबा या बहुत लोगों को मरे हुए देखकर असोक ने अपना असोक का हिर्दे परिवर्टी थो गया भारत का केंदरी बैंक कौन सा है में दोस् जो हैं ये परसिम मंगाल के हैं ये भारत के सबसे लंबी समय तक मुख्यमंत्री रहे हैं संसार की सबसे लंबी नदी कौन है में दोस्तों नील नदी संसार की सबसे लंबी नदी है ठीक चलिए अगर बात किए अमेजन की तो अमेजन में सबसे ज़्यदा पानी बहता है ले इक्वल होते हैं में दोस्तों बराबर होते हैं चलिए तो आगे बढ़ते हैं में दोस्तों कांसा किसकी में से धातु है में दोस्तों ताबा और टीन की कुश्चन बदल सकता है कि ताबा और टीन को मिला कर क्यार बनता है तो बात हो आई है बस कॉंसेप्ट क्लियर रहिए रह बढ़ेंगे 87, LPG का पूर्ण विस्तार क्या होगा, तो LPG जो LPG लिक्विट फाइड पेट्रोलियम गैस जो की रसोई घर में यूज होता है, वही होता है LPG, गीता रह से पुस्तक बाल गंगा धर जी ने लिखी थी, आगे बढ़ेंगे, राजय सभा में कितने सदस्यों का च कारेकाल कितने वर्स का होता है, बहुत ही इंपोर्टेंट कुश्चन, अमेरिकी राजपती का कारेकाल दो वर्स, चार वर्स के लिए होता है में दोस्तों, और अन्य राजपतियों का कारेकाल पांच वर्स के लिए होता है, अविद्या किस नदी के किनार है, तो सर्यू थी तो राजा अश्रवाई जैज सिंग ले जैपुरकिय सताबना की थी चली ये आगे बढ़ते हैं 93 हुष्चन भारती सम्मिधा ने पहला संसोधन कप किया गया तो 1991 में किया गया भारती सम्मिधा ने पहला संसोधन 1901 के लिए भग rozp 967 किया घया अटकन और में कूछतने वाड़ lamented ंच्पक हुई प्रसफ न meget भारत ऍच इबन बतूता पहन के जुद्धा अपने ये वाला पोयम पड़ी होगी तो मुरको का यात्री था इबन बतूता और भारत आया कब आया मेरे दोस्तों तो वह मुहम्मद बिन तुगलक के समय में भारत आया था मेरे दोस्तों चलिए आगे बढ़ेंगे भारत के पहले कानून म बस जो भी कहिए फार्मर डे लेबर डे कहिए ये सही है आगे बढ़ेंगे सौन नमर का कुश्चन ओड़ी सी किस राधी का सासरी नहीं थे तो ओड़ी सा भांखडा नांगल भांखडा बांच किस नदी पर बनाया गया तो सब्लज नदी पर आगे बढ़ेंगे 102 नमर का कुश्चन भारत का चित्वर कितना है में दोस्तों 32,87,263 वर्ग किलो मीटर में दोस्तों वर्ग किलो मीटर को जरूर लिखएगा वर्ग किलो मीटर ठीक चलिए आगे बढ़ते हैं एक सो तीन कुश्चन भारत अमेरिका ने जापान के हिरोसिमा पर हिरोसिमा पुछ रहा है पर बर्माडू बंकब गिराया तो 6 अगस्त 1945 को हिरोसिमा पर लेकिन अगर नाका साकी आता है मिर्दोस्तों तो 9 अगस्त लगाईएगा 9 से नाका साकी 9 से 9 अगस्त ठीक राजपती चुनाओं में ओट कौन डालता है तो मिर्दोस्तों संसत अथा राजविधान सभाओं के चुने हुए सदस्य राजपती चुनाओं में ओट डालते हैं हर्याड़ा के पहले राजपाल धरमबीड थे उत्री धुरू औ अच्छरी धुरू से मिलाने वाली कालपरिंग रेका क्या कहलाती है में दोस्तों देसांतर रेका कहलाती है जो रेका ऐसी रेका जो उत्तरी धुरू को दच्छी धुरू से मिलाती है वो कालपरिंग रेका होती है उसे हम देसांतर रेका में दोस्तों कहते हैं आगे बढ़ेंगे कुश्चे नंबर 107 की तरफ कुश्चे नंबर कुश्चन नमर 107, मादमा गांधी की हत्या कब और किसने की, मेर दोस्तों 30 जनौवरी 1948 को नाथूराम गोर से जी ने, नाथूराम गोर से ने गांधी जी की हत्या कर दी, तो नाथूराम गोर से और 30 जनौवरी 1948 इनकी मिर्तु की दिनाख है, आगे बढ़ेंगे, भारत में 110 कुस्चन राजस्थान के माउंट आबू इस्थित दिलवारा के मंदिर किस धर्म से संब्धनी थे तो मेरे दोस्तों माउंट आबू जो इस्थित मंदिर है माउंट आबू में जो दिलवारा का मंदिर है ये राजस्थान पड़ता है ये आपका जैन धर्म से संब्ध रखत में दोस्तों असोक चक्र सांती काल का सबसे बड़ा सैन पुरसकार माना जाता है सरोच सैन पुरसकार का आ जाता है क्या कहा जाता है सरोच सैन पुरसकार असोक चक्र राष्टी देरी अनुसंधान कहां इस्ती थे में दोस्तों करनाल हर्याना में राष्टी देरी अनुसंधान इस्ती थे भगवान बुद्ध द्वारा अगला कुशन में देखेंगे भगवान बुद्ध द्वारा सारा नाथ में दिया गया पहला प्रोचन बौद में क्या कहल आगे बढ़ेंगे कुश्य नमबर 116 वायू सेना दिवस कम मनाया जाता है मेर दोस्तों आठा क्टूबर को वायू सेना दिवस मनाया जाता है हाल ही किस देस किस राज से अलग करके तेलंगाना राज बनाया है मेर दोस्तों तो आंद्र परदेस से तेलंगाना राज बना है आगे बढ़ेंगे भारत में पस्मी तरप्रकौन सागर तो अरब सागर यूनेसको का मुख्याले कहा है मेरे दोस्तों तो ये आपका पेरिस फ्रांस की राजधानी में है आगे बढ़ेंगे बिस सुब्यपार संगठन की अस्थापना कब हुई तो 1995 में हुई थी बिस सुब् में साल खाल अगे एक क्युश्चन है तान से किसके दर्वार में संगीत अगेर था तो कोन चार वरस तक अगबर का संचेक रहा तो बैरम खांग जब अकबर छुटा था तो बैरम खा हौत की सान अच्छेक रहे रभी संकर तो सितार से है आगे बढ़ेंगे penalty corner का संबान की scale से है तो penalty जो corner होता यह होगी में दिया जाता है में दोस्तों होगी सही जवाब आगे बढ़ेंगे 1208 question में दोस्तों देखेंगे और 128 question दिया है उतरी भारत में सर्दियों में वर्सा कारण क्या है तो पस्चिमी भी छोब के कारण ही उत्तर भारत में सर्दियों के समय में वर्षा होती है आगे बढ़ते हैं 139 कुष्चन तरप देवधर ट्राफी का संबंद की स्केल से है मेरे दोस्तों गौतम बुद का जर्म कहा हुआ तो लुंबनी जो की नेपाल में है आगे बढ़ेंगे 134 कुष्चन महाबीर भगवान महाबीर जहन धर्म के कौन से तिर्थंकर थे तो 24 में तिर्थंकर थे 135 कुष्चन देखेंगे भारत की या महाबीर वाला कुष्चन 24 आगे जलेंगे भारत की पहली महिला राष्ट पती कौन है तो प्रतिभा पाटिल मेरे दोस्तों कौन है प्रतिभा पाटिल प्रतिभा पाटिल गी भारत की या भारत की पहली महिला राष्ट पती है कटकिस न तो लोकल एरिया नेटवर्क चलिए आगे बढ़ते हैं 149 कुश्चन गौतम बुद की मिरत्तु कहां हुई तो कुसी नगर में हुई मेरे दोस्तों गोवा पूर्टगारी सासन से कब अजाद हुआ तो 1961 में आगे बढ़ेंगे मेरे दोस्तों 1961 में गोवा अजाद हुआ बखसत का युद कब किसके परिडाम स्वरूप अंग्रेजों का बंगाल बिहार और उडिशा पर अधिकार हो गया था तो यह बखसत का युद कब हुआ तो 1764 में मेरे दोस्तों हुआ और चलते हैं आगे रेगुलेटिंग एक्ट कब लागू हुआ तो आपका यह लागू हुआ 1773 में चलिए 143 कुशन देखते हैं और 1787 की कांदी के बाद अंग्रेजों ने मुगल बाद साह बहादूर साह जफर को कैद करकी कहां भेजा मेरे दोस्तों उन्होंने वर्मा भेज़ दिया था और वर्मा का नया नाम भी मियमार के नाम से जाना जाता है मेरे दोस्तों आप ठक चुके हैं तो वीडियो को पॉस कर देखे हम लगातार बोलना हैं छत्पर की दिश्टी से भारत का भी सुमें कौन सा अस्थान तो सात्वा अस्थान भारत की आगे बढ़ेंगे 177 कुशन भारत की अस्थली सीमा कितनी है तो 15200 किलो मीटर चलिए आगे बढ़ते हैं भारत का पूरू से पस्षिम तक विस्तार कब राष्टी जंडे के रूप में अपनाया तो 22 जुलाई 1927 को तिरंगे जंडे को जंडे के रूप में अपनाया में दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा आगे बढ़ते हैं जन गर्मन को समिधान सभा ने रश्ट घान खोशित कब किया तो 24 जनवरी 1950 को चलि पटना में आगे बढ़ेंगे 3784 में कुलकाता में किसने ऐसियोटिक सेसाइटी के रसापना की मेरे दोस्तों बीरियम जोर्स ने की ती कुछ न गुमा कर पूछता है कि एसियोटिक सेसाइटी के रसापना किसने की मतलब कब हुई तो 3784 बैंको कराश्टी करन कब किया गया तो 1969 में किया गया किस सम्मिधान संसोधन द्वारा 6-4 वर्स की आयू के बच्चों के लिए सिच्छा को मौलिक अधिकार बनाया गया तो मेरे दोस्तों 86 सम्मिधान संसोधन 86 86 नमर का जो सम्मिधान संसोधन था इसके तहित 6-4 वर्ष के बच्चों के लिए सिच्छा एक मौलिक अधिकार बना दिया गया ठिक मेरे दोस्तों आप वीडियो बनाने बड़े महनत लग रही है बड़ी महनत है तो मेरे दोस्तों थोड़ी सी आप अपना भी प्यार दीजीगा आगे बढ़ते हैं और अगला कुश्चन किस मौलिक अधिकार को 44nd संभिदान संसोदन द्वारा हटा दिया गया समपत्ति का अधिकार को 44nd संभिदान संसोदन द्वारा मरे दोस्तों हटा दिया गया 23.5 डिगरी उत्तरी अक्छांस को कर्क रेखा कहते हैं चलिए आगे बढ़ेंगे और कुस्चन नमबर 157 आपके स्क्रीन पे ससस्त्र सेना जंडा दिवस कब मनाया जाता है चलिए आगे बढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे भारत सी लंगा के बीच कौन सी खाड़ी है तो मनार की खाड़ी है अरावली परवत माला की सबसे उची चोटी कौन है तो गुरु सिखर है आगे बढ़ेंगे किस देश की किस मेरे दोस्तों अगला कुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् देसतल सीमा, और समोदिल सीमा करणाडा की, वर्मा की मुद्रा क्या है में दोस्तों तो वो आपका क्यात मैयमार की बर्ट मैमार की मुद्रा है वो आपकी है क्यात चलिए आगे बढ़ेंगे मौसम संब्संबंधी Πर्योर्तन वाज सम ल्हम हो चौन मन्द Member में मौसं समंधी परिवर्तन होता रहता है आगे बढ़ेंगे Question Number 171 की तरफ संसार का सबसे बड़ा सागर कौन है तो दच्छिडी चीन सागर संसार का सबसे बड़ा सागर है आगे बढ़ेंगे 172 कि तरफ गोतंबुद्य द्वारा 29 वर्स की आयू में गृत्या की घटना क्या कहलाती है मतलब जब महाभीनिस क्रमड कहलाती है गौतम बुद्र के 29 वर्स की आयों में गृत्या की घटना ठीक चलिए आगे वढ़ते हैं 173 173 वा कुष्चन भारत ने पंच वर्सी योजना का अनुवदन करने वाला सरोच निकाए कौन सा है मेरे द इसकी सीमा चीन, भूटान और नेपाल से टच होती है आगे बढ़ेंगे नाथुला दर्रा किस राज़े में इस्ती थे मेरे दोस्तों नाथुला दर्रा आपका सिक्किम राज्य में इस्ती थे आगे बढ़ेंगे 1912 में अलहिलार समचातर पत्र किस ने सुरू किया मौलाना अबुल कलाम अजादने कुश्चन बदल सकता है कि अलहिलाल समचातर पत्र कब सुरू हुआ तो ये आपका सुरू हुआ 1912 में चलिए आगे बढ़ते हैं महांची कि सक्षरक किसके दर्वार में थे तो ये आपके कनिस्क के दर्वार में थे भारत के में मेट्रो पूरुष कौन कहलाते हैं तो स्री धरन को मेट्रो पूरुष कहा जाता है आगे बढ़ेंगे 189 कुश्चन भारत की सोतनता के समय कौंग्रेस अध्यच कौन थे तो जेबी क्रिपलानी भारत के सोतनता के समय कांग्रेस के अध्यच थे कांग्रेस और मुस्रीम लिग के बीच लखनों समझाता किस वर्स तो 1916 सही जवाब पानिपत का तीसरा युद किसके बीच मराठो और अहमद सा अबदाली के बीच हुआ इसमें अहमद सा अबदाली जीत जाता है आगे बढ़ेंगे आरवियाई के नए नियमों के अनुसार चेक और बैंक डॉफ्ट की वज़ता कितने समय तक होती है तो तीन महीने तक मैं दोस्तों इसकी जो समय वज़ता होती है वो तीन मास तक होती है ये आरवियाई के नए नियम के अनुसार सबसे लंबा राष्ट्री राजमार के कौन है में दोस्तों तो N.A.S. 7 सबसे लंबा है जो की वरांसी से लेके करन्या कुमारी तक जाता है दच्छी भारत तक संग मरमर किसका परिवर्तित रूप है तो चूने पत्थर का संग मरमर परिवर्तित रूप है एक सो पचासी नमर का कुशन आपके स्क्रीन पे बिस सुब्यपार संगठन का मुख्याले कहा है में दोस्तों जीनेवा जो की स्वीटिजर लेंड में है ठीक आगे बढ़ेंगे एक सो अठासी कुशन हो चुके है आगे बढ़ेंगे में दोस्तों वीडियो पसंद आती है तो आपसे रिक्वेश्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आगे बढ़ते हैं भारत का पहला भारत का राश्टगान सबसे पहले कब गया गया तो 1911 में के कांगरेस के कॉलकाता अधिवेसर ने पह कौन है तो हीरा जो है में दोस्तों कारबन का एक अपर रूप होता है समुदरी जल में लावन की आपसक मात्रा कितनी होती है तो 3.5% राश्टरी विकास परिशत का अधियर्च कौन होता है तो परधान मंत्री होता है सिकंदर ने भारत पर आगमर कब किया तो 326 बिसा बीसी में किया था इशापूरू में किया था भारत का सम्मिधान कितने समय में तयार हुआ तो 2 साल 11 महा 18 दिन और 18 दिन में भारत का सम्मिधान में तयार हुआ था भारति सम्मिधान में मौलिक करतबे किस देश सम्मिधान से लिया गया है तो अमेरिका के सम्मिधान से मौलिक करतबे को लिया गया है अमेरिका के सम्मिधान से ठीक चलिए आगे बढ़ते हैं कुश्चिन नंबर 197 सम्मि आ जाता है तो जो राश्पती से राजेपाल, राजेका क्या करता है राश्पती सासन लगाने के लिए इसी बारस करता है प्रोटॉन की खोज किसने तो रदरफोर्ड ने भारत के प्रतम परमाडु बीली भर कहां इती थे तो वो आपका है तारा फुर में आगे बढ़ेंगे सांतिनी के खतन के स्थापना तो रमिंद नाथ ट्राइगोड जी ने सांतिनी के खतन के स्थापना की थी कुश्चे नंबर 201 सांती और ते सास का नवर प्रुसकार किसे किस वर्ड शुरू हुआ तो 1989 में 1979 जवाब में दोस्तों वीडियो पसंद आए तो फिर से आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि लाइक करके अपने दोस्तों के पास सेर जरूर किजिएगा आपकी लाइक और सेर हमें बहुत ज़्यादा इनरजी देती है तो 202 कुश्चन हो चुके हैं आगे बढ़ेंगे और 203 कुश्चन लेंगे प्रतम बहुत कौंसिल कब कहां और किसके सासन काल में हुई मेरे दोस्तों तो जो प्रतम बहुत कौंसिल थी मेरे दोस्तों 203 कुश्चन है ये आपकी प्रतम बहुत कौंसिल आपकी 483 BC में हुई थी 483 BC में हुई थी और अगर सासन काल की बात की जाए, सासक की बात की जाए, तो अजात सत्रू उसमें सासक थे, सासन काल किसका था, तो आपके अजात सत्रू का राजग्री में और अजात सत्रू इसमें राजा हुआ करते थे, चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्तों, सूर की सता का ताफमा कि महादीब में है तो अफरिका में है अफरिका में है ठीक चलिए आगे बढ़ेंगे 206 नमर का क्विश्चन किस सम्मिधान संसोदन द्वारा पंचायती राजविवस्था की पंचायती राजविवस्था लागू की गई तो तियत्तरमा सम्मिधान संसोदन बहुत थी लोग सभा की सीटे सबसरद हैं उत्तरप्रदेश में 80 सीटे हैं लोग सबसरद ही सबसरदे लोग सबसरद सीटे महाभीर भगमान उहाभीड का जर्म कहा तो यहां कंडग्रण्ध HASית मिरे दोस्तों होता है तो आege कौन को करता हूं फिरसे देखे हम लगातार बोलना है आप वी अंठानवे AD में हुई और कुंडल वन कस्मीन में हुई धूरी अपने धूरी पर साड़े तेश डिग्री में दोस्तों जोकी हुई है आगे बढ़ेंगे दोसो बारों कुष्टन वायो मंडल में आक्सिजन की मातरा तो 21 परसेंट अगर बात की जाए नाइट्रोजन की तो नाइट्रोजन आपका 78 परसेंट है ठीक चलिए आगे बढ़ते हैं वायो मंडल में सोनपूर में लगता है जो कि बिहार में इस्तित है तो 215 कुष्टन हो चुके हैं आगे बढ़ेंगे 216 कुष्टन की तरह तो उत्तर और उत्तर और दच्छिड कोरिया को बारती है में दोस्तों और तीसमी परल्ल की दो को नौर्थ को और साउथ कोरिया को यह अलग करती है अश्टा ध्याई किसने लिखी में दोस्तों तो पाड़िन ने अश्टा ध्याई नावक पुस्तक लिखी बल्व का फिलामेंट किसका बना होता है तो टंगरस्टन का बना होता है आगे बढ़ेंगे तीसरी बहुत कौंसिल कब कहां और किसके सरनचर में होई तो यह 250 BC में पाड़ि पुत्र में असोक के सास onions काल में होई थी तीसरी बहुत कांसिल्यात टीसरी बहुत समीधी कह सकते है आप ठीक अगे बढ़ेंगे तरी पिटक किस धर्म से किस धर्म के गरंत और किस भासा में लिखे गया है तो यह में दोस्तों बहुत धर्म के लिखा गया है और वो भी पाली भासा में लिखा गया है, तिरी पीटक का मतलब होता है मिर दोस्तों, बहुत धर्म से सम्मंद रखता है, ठीक, आगे बढ़ेंगे, भारती प्रायदीप का क्या नाम है, तो दक्कन का पठार भारती प्रायदीप कहलाता है, गुजरास से गोवा तक समूदी तट अगला कुछन है मिर दोस्तों, तो दो सब्द वो थे, धन रिरपेक्ष और समाजवादी, ये दो सब्द जो प्रस्तावना में बयालेश्यों सम्मिधार समसोदन के बाद जोड़े गए, अगला कुछन है मिर दोस्तों, कि एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते ह देखें मिर दोस्तों, जो भी नोट है, एक रुपए का नोट है, दो रुपए का नोट है, जो पुराणे समय में एक रुपए का नोट आदत आपने देखा होगा, जो उस पर पूछ रहे किसके अस्ताक्षर होते हैं, अब तो सो रुपए या पानसो हजार रुपए वे तो एक रुपे के नोट सची वित मंत्राले का जो सची होता है उसके सिगनेचर होते हैं संसत के दो सतरों के बीच अधिक्तम अधिक कितनी हो सकते हैं मेरे दोस्तों तो यह आपकी छे मास का छे मा की अधिक्तम जादा जादा 6 मा ठीक रितु संहार कुमार संभा और रगुवं किसकी रचनाएं हैं मेरे दोस्तों तो यह तीनों रचनाएं अलग-अलग भी दिये सकते थे लेकिन हमने एक अहीं में दे दिया ताकि आपको ज्यादा चीज़े न पढ़ने पड़ें ये काली दास ने आपका इसकी रचना काली दास ने की ठीक चलिए मेरे दोस्तों आप प्यार दिखाते रहिए अजंता और इलोडा की उफाय कहा है तो मेरे दोस्तों औरंगाबाद महराश्ट में है याद रखे औरंगाबाद दो है एक औरंगाबाद आपका बिहार में भी है और एक औरंगाबाद महराश्ट में है तो याद रखेगा अजंता और इलोडा की बात आये तो औरंगाबाद महराष्ट वाला की बात की जा रही है महाबली पुरम मेरा समंदिर किसने बनवाए तो पल्लव राजा नर्सिंग वर्मन ने बनवाए तो इस वीडियो को आप पढ़ने से अच्छा है आप इस वीडियो को देखते रहिए और सुनते रहिए याद इसती थे बर्डी इगल बोगी पार टी होल इन वन होल इन वन सब्द किस खेल से सम्मंदी थे मेरे दोस्तों गोल्फ से सम्मंद रखता है कौन बर्डी इगल बोडी पार टी होल इन वन यह सब खेल सब्दा वली है जो गोल्फ से सम्मंद रखती है सामबर जिल जिससे गोड़े से गिर कर मृत्यू को प्राप्त हुआ मेट दोस्तों वो आपके थे कुतुब दिन एबग कुतुब दिन एबग एक मातर ऐसा सासक जो गुलाम वहनस का सासक था जिसकी मृत्यू अपने मृत्यू उसकी मृत्यू कैसे हुई तो यह जब पोलो किसने लिखी तो जय देव ने लिखी थी खजुराहों के मंदि किस वहनस के सासको ने बनवाए तो चंदेल वहनस के सासको ने खजुराहों के मंदि बनवाया था बीजे नगर सामराज के स्थापना कब और किसने की तो 336 में हरियर 1336 सांपुर में हरियर और बुका ने बनवाय था घाना पच्छी बिहार कहां इसती थे तो भरतपुर राजस्थान में घाना है घाना नहीं है घाना पच्छी बिहार है भारत में जंगली गधे पाए जाते हैं तो कच्छ केरण गुजरात में में दोस्तों जंगली गधे भी पाए जाते हैं ठीक गधे भी अब जंगली पाए जाते हैं याद रखेगा मीन कैंप मेरा संगर्स किसकी जीवनी है तो एडॉल्फ हिटलर हिटलर का नाम आप जानते होंगे हिटलर जो था उसकी जीवनी है मीन कैंफ ठीक मेरा संगर्ज आगे बढ़ेंगे दास काइपिटल की रचना किसने की तो ये थी आपकी कॉल कारल मार्स की रचना है दास काइपिटल मामूद गजनवी ने सोमनास मंदिर को कब लूड़ा था रिपाबलिक पुस्तक किसमें लिखी तो रिपाबलिक पुस्तक मेरे दोस्तों प्लेटो ने लिखा था प्लेटो ने आगे बढ़ेंगे तैमूर लंग ने दिल्ली को कब लूटा तो 1398 इस्वी में तैमूर लंग ने दिल्ली को लूटा था 1398 इस्वी में आगे बढ़ेंगे ओलम्पिक खेलों में होंकी कब सामिल किया गया ओलम्पिक खेलों में होंकी कब सामिल किया गया तो 1928 में एमस्टरडस ठीक एमस्टरडस हॉलेंड में ओलम्पिक खेलों में पहली बार होंकी को सामिल किया गया था 1928 में और question 247, सेरसा सूरी को कहा दपना गया में दोस्तों, सासा राम बिहार में, अगर बात की जाए सेरसा का मगबरा कहा है, तो वो भी आपका सासा राम बिहार में ही इस्तित है, आगे बढ़ते हैं, नियूट्रान की खोज किसने की, तो जेम्स चैडविक ने की थी, किसने जेम् प्रियोग किया जाता है, तो भारी पानी और ग्रिफाइट का रूप, ग्रिफाइट का जो प्रियोग होता है, ठीक, D2O, भारी पानी को खायता है, ठीक, H2O का जाता है पानी को, और D2O का जाता है भारी पानी को, चलीए में दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, question number 250, और 200 का प्राय दीप कौन है, तो अस्टेलिया सबसे छोटा प्राय दीप है, NCC के अस्थापना कब हुई, तो 1948 में हुई थी, NCC की अस्थापना, अमजद अली खा कौन सा वाध्यांतर बजाते थे, मेरे दोस्तों सरोद, सरोद वाध्यांतर बजाते थे, आगे बढ़ेंगे, भार का सबसे उचा जल प्रफाद जो है, वो अब का है जोग या गर्सुपा, जो सरावती नदी पर करनाटक में इस्तित है, ठीक, चलिए चंद्रमा की प्रित्वी से दूरी कितनी है, मेरे दोस्तों, चंद्रमा से प्रित्वी की दूरी 3,85,000 किलो मीटर है, मेरे दोस्तों, वि अगर वीडियो आपको पसंद आ रही हो, तो लाइक करके अपने दोस्तों के पास सेयर करना ना बुलिएगा, क्योंकि देखिए हम लगतार एक घंटे से बोलने हैं, और 42 मिनट हो चुके हैं, अभी भी एक घंटा, एक घंटा कुछ मिनट तक आपको बोलना पड़ेगा, त अपने दोस्तों के पास, मित्रों के पास, अपने जो भी आपके सगे, भाई, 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 जो भी जिसको आप जानते हैं, आगे बढ़ेंगे, जो पढ़ने वाले हैं, आगे बढ़ेंगे, 257 नमल का कुछ चाने भारती समिधान में कितनी अनुसूचियां, तो 12 आगे बढ़ेंगे, नील नदी, 260 नमर का कुछ चन, नील नदी का उपहार कौन सा देश कहलाता है, तो मिसृ जो है, जो है, नदी का उपहार कहलाता है में दोस्तों क्योंकि मिसर नील नदी के किनारे ही भिक्सित हुआ है जै जवान जै किसान जै विग्यान का नारा कि नहीं ने दिया तो अटल बिहारी बाज पेई जी ने नारा दिया था आगे बढ़ेंगे गहाना देश का पुराना नाम क्या है मेरे दोस्तों तो गहाना देश का पुराना नाम है आपका कोष्ट गुल कोष्ट आगे बढ़ेंगे उस्ताद जाकिर हुसाइन का संबंद किस वादेवन तरह से है तो तबला सही जवाब हो जाएगा आगे है उस्ताद जाहिर हुसाइन अमेरिका खोच किसने की, तो 1922 में किस्टोफर कोलंबस ने की, आगे बढ़ेंगे बंदे मात्रम को सर्म प्रतान कांगरेश के किस अधिवेशन में गाया गया, तो 1886 वाले अधिवेशन में गाया गया, सब पे अच्छता का जिधांत किसने खोजा था, तो एलबर्ट ठीक आगे बढ़ेंगे वाजुग्यान की खोश किसने की तो ओलिवर और वी लीवर राइट बंदू थे में दोस्तों ओलिवर और वी लीवर राउट ठीक परतम हिर्दय परत्यार ओपर किसने किया था तो डाक्टर किस्टियन बर्नांड ने ठीक यह आपके दश्वर अफ्र को अपराएं गया इसे कुष्चन नीचे दिया है तो ठीक तो इसे कुष्चन आपके पेपर में जरूर आएंगे आप परिशान न हुएगा वैसे आप जानते हैं कि लूसेंट कि इतनी अच्छी बूक है रेडियन की खोश किसने की तो पियरे और मैरी क्यूरी ने ठीक 273 कुष्चन कितनी उचाई पर जाने से तापमान एक डिगरी सिल्सियस कमी होती है तो जैसे हम 165 मीटर उपर जाएंगे तो एक डिगरी की तापमान की कमी हो जाएगी ठीक चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कुष्चन है मेरे दोस्तों 273 कुष्चन देखिए किस ग्रह के चारो और वले हैं तो सनी एक मात्र ऐसा है जिसके चारो तरफ गैसों के वले बने हुए हैं बिसो में सरवाधिक सखाओ वाला बैंक कौन है तो भारती स्टेट बैंक जिसकी सबसे ज़्यादा सखाए हैं वो है आपका भारती स्टेट बैंक आगे बढ़ेंगे 253 कुष्चन तरफ बिल्कुल काहा जाता है वो भी बिल्कुल कंगारु ही उनको कगा जा जाता है वनकि ड्रेस भी आप नें देखा होगा सुंदर लाल भाहु गुणा का संबन किस अंदोलं से इन्होंने पेड को काटने से रोकने के लिए एक अंदोलं चलाया जिसको कि शीपको अंदो अगे बढ़ेंगे मांट एवरेश्ट पर सबसे पहले कौन चड़ा तो तेंजींग नोर के जो भारत थे और एलमंड हिलेरी जो थे यह आपके न्यूजिलेंड थे यह दोनों वेक्ति सबसे पहले मांट एवरेश्ट पर चड़े पदमाउत की रचना किसने की तो मलिक मुहम् जैसी जी ने पदमाउत की रचना की थी दो से कत्तर एक्यासी कुछ चना पर हो चुके हैं अमेरिका की पहले राश्पती तो जोर्ज वास्टिंग गटन जोर्ज वास्टिंग गटन थे जर्मनी का एक एकड़न किसने किया तो बिस मार किने किया था सोजे वतन पूस्तक किस पूस्तक लिखी थी आगे बढ़ेंगे अली गड़ना और-बदोरन किसिसे समन्धि थे तो सेद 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 अहमात कान सर सेद अहमात खान अलीगर और-दोरन के कि समर्ण रखते हैं किस मोगल बास्वा सा ने अंग्रे जी इस injuries company को सूरत में कार खाना लगानेके इजाज़त दी में दोस्तों तो जहागीर जहागीर ने इस्टिनिया कंपनी को इजाज़त दिया था सूरत में करखाना लगाने के लिए चलिए ठीक है आगे बढ़ते हैं 246 कुश्चन हो चुके हैं और 287 कुश्चन देखिए भर्द में पूर्त गालियों का प्रथम जहनंत की मीडित्व हुई थी कादंबरी बानभठण ने लिखा था कादंबरी किरसमा बानभठ्ण में किया था ठीक वासंगटन डीसी पैंसिल की लीड किसकी बनी होते है पता है आपको ग्रेफाइट आगे बढ़ेंगे सम्विधान सभा की पहली बैठक कब हुई में दोस्तों तो सम्विधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी ठीक चलिए आगे बढ़ते हैं असोग के अधिकान सभी लेग सिलालेक किस लीपी में मिले हैं तो ब्रामी लीपी में मिले हैं रिवर्स फिलिक का संबंद की स्खेल से हैं मेरे दोस्तों तो हौकी से है किसे हैं तो मानस अभ्यारन असम में है 200 में सबसे बड़ा डागतंतर किस देश का है तो डागतंतर सबसे बड़ा भारत का है ठीक आगे बढ़ेंगे 299 कुस्टन में दोस्तों देखेंगे और 300 कुस्टन के हम लोग करीब आ चुके हैं अभी भी 200 कुस्टन बाकी है तो में दोस्तों आप मेरी महनत समझ रहे होंगे तो में दोस्तों वीडियो का लाइक जरू किजिएगा लाल तिकोन किसका प्रतिक चिन है तो परिवार नियोजन कारेकरम का लाल तिकोन प्रतिक चिन है स्री नगर की असापना किसने की तो असोक ने स्री नगर के अस्तापना की थी आगे बढ़ेंगे गाधी इरवीन समझाता किस वर्ष हुआ तो 3 मार्च 1931 को गाधी इरवीन समझाता हुआ था ठिक आगे बढ़ेंगे भारती संग का राश्पती किसके परामर्ष से काम करता है आगे बढ़ेंगे गंधक के साथ रबड को करने से क्या कहलाता है तो गंधक और रबड को जब हम मिलाते हैं तो वो वलकनी करन कहलाता है क्या कहलाता है वलकनी करन कहलाता है पस्मी और पुर्वी घाट किन पहाड़ियों से मिलते हैं तो नील गिरी पहाड़ियों से पर्षमी और पूरवी घाट मिल जाते हैं जवाहला नहरू के नितित में अंतरीम सरकार का गठन कब हुआ तो सितंबर 1946 में क्रिकेट पीछ की लंबाई कितनी होती है तो 22 गजया चाचट फुट 22 गजया चाचट फुट होती है पूर्षमी पीछ की लंबाई आप क्रिकेट खेलते होंगे आपको पता होगा आगे बढ़ेंगे मोतिलान नहरू स्टेडियम स्कूल हर्याणा में कहां इस्ती थे तो राई में इस्ती थे जो कि सोनीपत में पढ़ता है ठीक प कालिधास ने किस भासा में रचनाय लिखी तो संस्क्रित भासा में रचनाय कालिधास ने लिखी थी आगे बढ़ेंगे 12 मार्च 1940 को जलिया वाला भग गया City कंड कराने वाले माइकल ओ डायर की किस ने लंदन में हत्या कर दी थी तो यह हत्या की थी मेरे दोस्तों उधम सिंग जी ने कर दी थी इसकी हत्या ठीक, 1919 में जरियो रिवागा त्यकांड हुआ और 21 साल वाद उसकी हत्या उधम सिंग जी ने जरनल डायल की हत्या करके उसका बदला ले लिया था ठीक 12 मार्च 1940 को चलिए आगे बढ़ते हैं सत्य सोदक समाज की अस्तापना किसी ने किया तो महात्मा महात्मा जोतिवाब फूले जी ने किया था सत्य सोदक समाज की अस्तापना टोंडा जन जाती किस राजे में निवास करती है मेरे दोसों टोंडा जन जाती आपका तमिल नाडू राजे में निवास करती है तो टोंडा जन जाती है एक ठिक आगे बढ़ेंगे हर्यावणी भासा की पहली अगरा गुस्तन हर्यावणी भासा की पहले फिलम कौन है तो यह यो आपके छनदावल कौन है छनदावल हर्यावनी भासा में पहली मोई असम का पुराना नाम तो असम का पुराना नम काम रूफ है मैं खोए काम रूफ प्रोजेक्ट टाइगर कभ सुरू हुआ तो सशन उननी सो तये dal unlucky स्तन्त कि अ कारण होती है तो सलफल के कारण में दोस्तों लैसुन और प्याज में जो गंद आती है वो सलफल के कारण आती है केंदर राजी संबंधों में अध्यान है तू कौन सा आयोग गठित किया गया तो सरकार्या आयोग का गटन हुआ केंदर राजी संबंधों के अध्यान है तू ठीक आगे बढ़ेंगे कुश्चन नमबर 318 में दोस्तों नई दिल्ली का वास्तुकार कौन था तो एडविन लिव्टिन जो की इंगलेंड का था आगे बढ़ेंगे मंगल और ब्रियस्पती ग्रहों के बीच ग्रहों की समान चक्कर लगाने वाले पिंड क्या कहलाते हैं तो अगला कुश्चन जो है मियाक्षी मंदीर आपका मदूरे में इस्तिते जो कि आपका तमील लाडू में है संसार में सरवाधिक दूद उत्पादन किस देश में होता है तो यह आपका सर्व से ज्यादा दूद भारत में उत्पादन होता है आगे बढ़ेंगे दोस्तों ती अनाई मुड़ी है अनाई मुड़ी ठिक सबसे दच्छी भारत का सबसे उचा परवत है अनाई मुड़ी सरदार परोवर पर योजना किस नादीप बनाए गई तो में दोस्तों नर्मदा नादीप बनाए गई तमील नाडू और आंद प्रेस के तटका क्या नाम है तो यह कोरो मंदल टक कहलाता है नीली करांती का सम्बन किसकेर से है मेरे दोस्तों मतद से पालं से सम्बन है नीली करांती का आगे वढ़ेंगे 328 question भारत में सरवाधिक मूभफली का उत्पादन किस राजय में होता है तो गुजरात में सबसे दा मूभफली का उत्पादन होता है भारत में सबसे कम वर्षावाला अस्थान कौन सा है तो ले है जम्मू कास्मीर कौन ग्रह कौन सा ग्रह प्रित्वी की जुलबा बहन खालाती है तो सुक्र वो है आगे बढ़ेंगे भारत में हरीद करांती के जनक डार्कर डाक्टर नार्मल बोर्ड लॉग दलहली भूमी में कौन से गैस निकलती है तो मिथेन गैस निकलती है जिसका फारूला होता है छी थी तो 1984 में हुई थी और यह थी आपकी यह आपके मदब्रस की रधानी भबान में मिथाई आइसो साइनाइट की वजह से सुराज सब्सका सबसे पहले प्रयोग किसने किया तो महराज महरसी दयानंद जी ने किया था बिला नीती किसने लागू की थी तो लॉड डलहू जी ने की थी मुस्ति अम्ली के स्थाफना कब की गई तो 1906 में की गई आगे बढ़ते हैं केसरी 1906 में मेर केसरी और मालाथा अख़वारों का संपादम किसने किया बाल गंगा थर तीलत जी भारत का परता में वह आईसा राइक कौन था तो लाड कैनिंग था लाड कैनिंग और पोलियो कटी का किसने खोजा था तो वो था आपका जोनास सालक ने जोनास सालक ने पोलियो कटी का खोजा था आगे बढ़ेंगे जोनास सालक को लगा के करनाटक में स्रवनद बेल गोला में किस जैन संत की विसाल प्रतिमा है तो वो है गोमते स्वर्जी की प्रतिमा ब साल होनी चाहिए 21 एर्स ठीक पंचाय सदसे बनने के लिए आगे बढ़ेंगे 345 वा कुस्टन संसाल में सर्वाधिक पानी की मात्रा किस नदी की है तेकि अभी हमने बताया था पानी पुछेगा सबसे लंबी कहेगा तो आप नील लगाईएगा ठीक वाटर सबसे ज़्यदा किसमे है तो वो आपकी है अमेजन नदी और सबसे लंबी आपकी नील नदी मेरे दोस्तों बहुत ही दोनों अच्छा कुस्टन है नील नदी लगाईएगा जब बड़ा पुछेगा लंबी पुछेगा जून दून्च सितंबर के दवरान तयार होने वाली फसल खरीब कहलाती है क्या खरीब कहलाती है आगे बढ़ेंगे 346 कुस्टन लेंगे चंडी गण में प्रसीद रोक गॉर्डन किसने बनवाया रोक गॉर्डन में तो सो नेक चंद ने बनवाया था रोक गॉर्डन आगे बढेंगे बिसपधाइं का मुख्याले काहा इस्ती थे तो वासी गटинки सबसे बड़ी जील कौन है तो सुपीरियर जील सबसे पानी की जील है योग है यहो गया बड़ी बड़ी शपीरियर योग सुपीरियर और सुशील कमार का सम्मण किस के उक में किसी से के बाद देसीरियासितों के एक इकरण के लिए कौन उत्तरदाई थे तो वह थे आपके सरदार बल्लब भाई पतेल जी सरदार बल्लब भाई पतेल जी आगे बड़ेंगे फ्रंटियर का अधी किसे कहा जाता है मेंडोस्तों वो कहा जाता है अब्दुल गफार खान अब्दूल गफार खागो ठिक आगे बढ़ेंगे कू का अंदोलन किसमें चलाया था पेर दोस्तों, गुरु राम सिंग ने कू का अंदोलन चलाया था, गुरु राम सिंग ने क्थेशन नमगर 355 भारत उन अठार सो पश्वनी कलकात्ता में किसने आत्मी समाच के स्थापना की तो राजा राम मोहन राय ने 1815 में आपकी आत्मी समाच के स्थापना की थी सीवा जी की मंत्री मंदर का मंत्री मंदर का नाम क्या था तो अश्ट प्रधान था आगे बढ़ेंगे गुरु तेग बहादूर की हस्ता किस ने की तो औरंग जेम ने कर दी थी औरंग जेम ने गुरु तेग बहादूर की हत्या करवा दी थी साज जहां ने अपनी बेगम मुं ताज महल की यहार में कौन सा समारग बनवाया तो ताज महल बनवाया कौन बनवाया किसमुगल بादसा है कि साथ संकाल में चित्रकाला अपनी चरम सीमा पर थी तो वो थे आपके जहाँ गीर सही ज़ब हो जाएगा चलिए मेरे दोस्तों आगे बढ़ेंगे अगला कुस्टन क्या है किसी कद्धरम के किस गुरू की जहागीर ने रणगीर ने कर आई थी तो दोनों बात देया आपको याद रखनी हैं और रंग येब के हत्तियां गुरू तेख बहाधू ने और अरजू देव के हत्तियां ज पूरी उडिसा में है आगे बढ़ेंगे तरायन का प्रथम युद किस के बीच और कब हुआ तो प्रिदविरा चवान और मुहम्मध गोरी की बीच यह 1191 में हुआ था चलिए आगे बढ़ते हैं सुनी की खोज किसने की मिर्दोस्तों तो सुनी की खोज आरे भटने की थी सुनी की खोज किसने की आरे भटने की थी सिकंदर किसका सिस्य था तो सिकंदर मिर्दोस्तों और हस्तु का सिस्य था सिकंदर का सेनापती कौन था मिर्दोस्तों तो सिकंदर का सेनापती सेलिकस निके आगे बढ़ेंगे गुप्त बंस का संस्तापक कौन था तो स्री गुप्त गुप्त बंस का संस्तापक था कुम्ब के मेले का सुभारम किस्निक किया तो हर सवर्धन ने सबसे पहले कुम्ब के मेले की सुरुवात की किसी एक अस्थान पर कुम्ब का मेला कितने वर्स बात लग लगता है मिर दोस्तों इलाबाद में गंगा और यमना के संगम पर उज्यान में छेफ्रा नदी पर और नासिग में गोदावरी के तट पर लगता है मिर दोस्तों कुश्चन तो बहुत सारे हैं लेकिन हम आपके लिए धूड के 500 कुश्चनों के लिए सिंख्रा लेकर आ रहे अजन्ता की कुफाम चितर कारी किस धर्म से संबंदी थे मिर दोस्तों बहुत धर्म से संबंदी थे अजन्ता में जो चितर बने हैं आगे बढ़ेंगे 344 कुश्चन तेलंगाना राजी की राजधानी कौन है तो हैदराबाद तेलंगाना राजी की राजधानी है आगे का सुचनांग प्रडाली पीन कोड़ प्रडाली का सुवारम कब हुआ तो 1972 में यह पीन कोड़ जो प्रडाली होती हर जगा पीन कोड़ अलग होता है यह 19 72 में शुरूबात हुई भारत सबसे बड़ा सारवजनी उपकरम कौन सा है तो भारती है रेलवे सबसे बड़ा है ठीक आगे बढ़ेंगे भारत चलिए भारती रेल क्या है भारत और पाकिस्तान की बीच चलने वाली रेल गाली कौन है तो समझाता हूँ थार एक्सप्रेस दो है समझाता हूँ थार एक्सप 690974 km 309094 km बहुत ही लंबी रेल मार्क हमारे भारत में है भार की सबसे लंबी रेल सुरंग कौन है तो पीर पांजाल सुरंग जो कि आपका जंबू कास्मीन में है पीर पांजाल एक दर्रा भी है आगे बढ़ेंगे छेतपल की दिश्ट्रिशी से बाज़ का सबसे बड़े ज विस्तार भो भाग पाया जाता है प्रिस्वी पर पूछ रहा है कितने परसेंट भाग पे महादीपों का विस्तार तो यह आपका है 29.2 परसेंट आगे बढ़ेंगे 386 कुशन लेंगे 386 नमर का कुशन लेंगे भारत बांगलादेस के बीच बीवाद किन दूपों पर है तो कच्चा त्यूबी दूप और न्यूमूर दूप के लिवर को लिकर भारत बांगलादेस के बीच बीवाद रहता है भारत का उत्तर से दच्छिट तक विस्तार कितना है तो 3214 किलो लिख सकते हैं ठीक तो इतने का यह आपका अंतर होता है ठीक भारत के मानक समय और ग्रिन वीच के समय के बीच आगे बढ़ेंगे भारत की अस्तल सीमा की लंबाई कितनी है तो 15200 किलो मीटर 15200 किलो मीटर भारत की अस्तल सीमा की लंबाई है भारत की सबसे लंबी सुरंग पीर तीथिस नामक सागर था आगे बढ़ेंगे भारत में सरोपरतम किस अस्थान पर राष्टी उद्यान अस्थापित किया गया तो जीम कारवेट नेशनल पार्क नैनी ताल में है उत्रा खंड में आगे बढ़ेंगे कौन सा भेहरन जंगली हाथियों के लिए प्रसीद है तो य कोईला की सरोप्तम किस किसम कौन सी होती है तो एंत्रे साइड जो है कोईला की सबसे उत्तम किसम मानी जाती है आगे बढ़ेंगे 396 कुशन लेंगे में दोस्तों 396 कुशन सिंदु घाटी की सब्यता में एक बड़ा असनान घर कहां पाये गया अपरेशन फ्लड कार्क्रम में सुत्रधार कौन थे तो डाक्टर वर्जिस कूरियन जो की दूद से संबंधी थे ऑपरेशन फ्लड आगे बढ़ेंगे रभी की फसलों की बुवाई कब की जाती है तो सही जवाब हो जाएगा ऑक्टूबर नॉबर दिसंबर में बुवाई की जाती है आगे बढ़ेंगे भारती इतिहास में बाजार मोले नियंतरन प्रलाली की सुरुवात किसके द्वारा की गई तो अलावदीन खिलजी के द् खुटबाल का प्लैक ब्लैक परल किसे काला हीरा का इसकी से कहा जाता है तो पेले को खा जाता है पेले को किस खेल में फ्री थ्रो सब्द का परियोग किया जाता है तो वो आपका है बॉसकेट बाल जैसे फ्री हिट क्रिकेट में होता है वैसे ही फ्री थ्रो बॉसकेट बाल पोपिंग क्रीज और इस्टंप के बीच की दूरी कितनी होती है तो चार फुट की दूरी होती है पोपिंग क्रीज और इस्टंप जहां से हम खड़े को खेलते हैं आगे बढ़ेंगे सीली पॉइंट किस खेल से संब्द रखता है मैं जो सूं किरिकेट से आगे बढ़ेंगे किस खेल की टीम ने फुटबाल का वी सुकप पांच बार जीता है तो ब्राजीन ने फुटबाल की वी सुकप को पांच बार जीता भारती अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो की मुख्याले का मुख्याले कहा है तो बंगलोर में है याँ पे बंगलोरू में इसरो का मु प्रिवंद्रम में कहां है प्रीवेंद्रम में वन अनुसन्थांचना संस्था है नस्तों अब बोलते बोलते में because मुह दुग कर रहा है आगे बढ़ेंगे इलिफा परच्षण किस रोक की पैसां के लिए किया जाता है तो एड्स रोग के पहस्यान के लिए इलिसा परिष्ण किया जाता है आगे बढ़ते हैं तो यह आपका इलिसा परिष्ण एड्स रोग में होता है हवाई जहाज में ब्लैक वाइक्स का कैसा रंग कैसा होता है तो नारंगी होता है हवाई जहाज में खुरपका वह मुह पका रोग किसमें पाय जाता है तो गाय और भैसों में ये रोग पसु रोग होता है, खुर्पका और मुह पका, सूचना कि उस सबसे छोटी इकाई को क्या कहता है जिसे computer समझ और computer समझ और process कर सकता है, तो उसे हम bit कहता है, मिरे दुसनों, 78% आगे बढ़ेंगे वर्स 2011 के जनगर्णा के अनुसार इसत्री पूर्स का जो लिंगा अनुपात है वो आपका 940 है मिरे दोस्तों 940 है 1000 पूर्सों पे 940 महिलाएं हैं तो महिलाएं जो लिंग है वो कम हो चुका है वर्ष 2011 की जनगर्णा की अनुसार किस राजे में महिलाओं का प्रती एक हजार पूर्शों पर अनुपाद लिंग अनुपाद सबसे कम है तो सबसे कम हरियाना में है जो की लिंग अनुपाद सबसे कम कहा है हरियाना में है आगे बढ़ेंगे कुश्चन नंबर 2419 की तरफ 2011 की जनसंखिया घंणत तो अधिक्तम है Youtemu ग veg जांसरी आपका दिहरा दून में थी ती थे जो कि आपकी उतराकन की राजधानी भारत का उनुस अंधान के दर हिमाद्री कहां इस्तिय थे dato आगे बढ़ेंगे चार्टी चुना गया तो वह चुना गया था संचीदानंद सिन्ना जी को देखें के कुस्चन बहुत इंपोर्टेंट है इसके अगर पढ़ते होंगे रियल में तो आप इस सब कुस्चन को अब देखा होगा आगे चलेंगे भारती संभिधान में नागरीकों को कितने मूल अधिकार प 42 संसोजन द्वरा परस्तावने में कौन से सम्द जोड़े गए तो वह सा सब्द आपका सामाजवादी धर्मनी रपेक्ष और अखंडता तीन सब्दिये जोड़े गए भारत में सबसे अधिक वर्षा किस मांसून से होती है तो दच्छिडी पस्वी मांसून से सबसे ज्या का कुश्चन दूर दर्शन में से रंगीन प्रसारण कब आ रहा हुआ पहले आप जानते हैं कि वह बिल्कुल सफेज सब्द दिखता था लेकिन रंगीन कब हुआ तो 1982 से रंगीन प्रसारण होने लगा आगे बढ़ेंगे 430 का कुश्चन में दोस्तों लेंगे 200 वन्य जीव कोस द्वारा प्रतीक के रूप में किस पस्व को लिया गया तो हम लोग वन्य जो वन्य जीव कोस है वो पांडा को अपनाया गया है विश्व में सबसे बड़े computer network का नाम क्या है तो internet सबसे बड़ा computer का network माना जाता है ठीक 432 question की तरफ में दोस्तों बढ़ेंगे email के जनम दाता कौन है में दोस्तों तो email को जनम दाता हैं आपके हैं Tom Linson Tom Linson Tom Linson जो है email के जनम दाता माना जाता है इन्हें आगे बढ़ेंगे और 433 question world wide wave www.w.w.w. जो आप पढ़ते हैं बार-बार www.w.w.w. के अविस्कार कौन है तो वो आपके है team verners Lee यहाँ पे तीन question बन सकते हैं यहाँ पे world wide wave इसका full farm भी पूछ सकता है और कौन है तो वो भी पूछ सकता है team team verners Lee ठीक आगे बढ़ते हैं और 434 question को देखते हैं मैं जो तो 500 question कवर करेंगे इस वीडियो में और HTTP का पूर्ण रूप क्या है HTTP का पूर्ण रूप क्या है तो Hypertex Transfer Protocol DP का कुमारी का संबन किस खेल से है तो 33 दाजी से है भारत में currency note पर उसका मूल कितनी भासाओं में लिखा होता है तो 17 भासाओं में लिखा होता है देखा तो आपने हैं लेकि कभी ख्याल नहीं किया फ्रांस की करांती कब हुई तो 1799 में हुई थी दुनिया के मजदूरों एक हों का नारा किस ने दिया आगे बढ़ेंगे ACOE का Nobel पुरूसकार किसे कहा जाता है में दूस्तोए annexesे से पुरूसकार को कहा जाता है सरवाधिक Austria चैकारी गैस कौन सी है तो वह आपकी है CFG Chloro-Afloro-Carbon जीसे हम लोग कहा जाता है यह सबसे खतरना गैस होती है आगे बढ़ेंगे जो की ओजोन परत को च्छाय करती है, नुक्सान परती है, CPU का पूरा नाम क्या है, तो Central Processing Unit, CPU का पूरा नेम है, आगे बढ़ेंगे 430 संबर का कुश्चन में दोस्तों, इसे brain भी कहा जता है, computer का, सौर मंडल में ग्राउं के संख्या कितनी है, तो 8 है, बीच में आएगा, मतलब कि पहले मून होगा, इधर सन होगा और इधर अर्थ होगी, तो इसे हम सूर्य गरण कहेंगे, लेकिन चंदर गरण कपंखेंगे, जब बीच में प्रिवी आती है, तो उसे चंदर गरण कहा जाएगा, जल का सुर्दतम रूप कौन सा है, तो वर्स में ताप विद्दूत की सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है रेडियो तरंगे वायु मंडल की किस सत्र से परिवर्थित होती है तो आयन मंडल से परिवर्थित होती है रेडियो तरंगे ठीक आगे बढ़ते हैं हवाई जहाज वायु मंडल की किस परिवर्थ में उड़ते हैं तो सम ताप मंडल में उड़ती है हवाई जहाज मेरमित्रों आगे बढ़ते हैं देखिए ज़रा ध्यान से चार सो उन्चास कुष्चन छोब मंडल की धरातर से अधिकता मुचाई 18 किलो मीटर भारत में दच्छिल मंपस्चिम मंसूर किस महीनों में सक्री रहता है तो आप सही जवाब जून से सितंबर तक चार सो उन्चास क्यां कुष्चन देखेंगे प्रात्ना समाज के असापना किस ने की तो आत्मा राम पांडू रंग ने की थी प्रात्ना समाज के असापना कुष्चन कोलकाता में मिसनरी आफ्स चैरिटी संगटन के असापना किस ने की तो मदर टरेसा जी ने किया था जो तो वह आपका 9767% सेना मेंप्रकिया गया बंदूकों में चरवियू गाहा और शुवर की लगाया जाती से हिंदू और जो विसाइनिक थे उन्होंने उसका बिद्रोव करना सुरू कर दिया और 1857 की काराइथी बना panty अर्जए 1906 में ढाका में मुस्लिम लिए की as PhD कि अंगए पर highest practice लेंगे और क्या है कुस्षन भारत में डाक टिकट पहली बार कब चली तो यह चली 1854 में कब चली 1854 में बंगल बिहार और उडिसा में अस्थाई बंदोबस्त कब और किस ने लागू किया तो यह आपका लागू हुआ 1793 में लाड कारनवारिश ने किया था चलिए 460 नमबर क इसके बीच हुई तो बाबर और इब्राहिम लोदी की मेरे दोस्तों यह 500 500 सांदार कुष्चनों की सिंखला चल लई है आगे बढ़ेंगे किस मुगल बासा की मित्तु दिल्ली के पुस्तकाले की सीडियों से गीर कर हुई थी मेरे दोस्तों हिमायू की किसकी हिमायू की चल में बुलंदरवाजा की उपलक्स में बनाया में दोस्तों जब अकबर ने गुजरात बीजया किया तो वही उसी के उप लक्स में उसने बुलंदरवाजा फत्यय पुर्शीक्री में बनवाया था आगे बढ़ेंगे में दोस्तों भूर राजस हिकी दरसाला प्दति का यं Ci चालू की थी और अंगा बादन में ताजमाल की प्रतिकृति किसने बर्माई तो में दोस्तों औरंग जेब ने बनवाई 455 कुश्चन लंदन में इंडिया हाउस के अस्थापना किसने की स्याम जी किसन बर्मा जी ने किया था 466 कुश्चन लेखेंगे भारत कांग्रेस के स्थापना के समय भारत का वायसराइ कौन था तो लाइड डफरिन था जब कांग्रेस के स्थापना होई तो वायसराइ कौन था लाइड डफरिन आगे बढ़ेंगे 466 kunstion बिसू का सबसे बड़ा प्राइदीप कौन सा है मिर्दस्तों अरब प्राइदीप ठीक आगे बढ़ेंगे पस्मी घाट कोẺन बन नाम से जाना जाता है मिर्दस्तों सहयादरी परवत स्रिंखला के नाम से जाना जाता है आगे बढ़ेंगे तम्माखू के धुए में कौन सा हानिकारक ततो पाया जाता है तो निकोटीन हानिकारक ततो है जो तम्माखू में पाया जाता है राषपदी का अध्यादिस कितने समय के लिए लागू रहता है तो छे मास के लिए लागू रहता है मौसमी गुबारों में क जो दिर बैंक का खारे कौन सा अंकरता है तो तिली प्लिहा और जिसे हम इस लीप इस प्लीम भी कहते हैं यह रूधिर का काम करता है ठीक आगे बढ़ेंगे गाय के दूद का रंग पीला किसकी अपस्ति दिक कारण होता है कारण गय के दूर का रंग पीला होता है ठीक अगे बढ़ेंगे 208 से दिवस कम मनाया जाता है मेड दूस्तों एक दिसम्बर को 208 से दिवस मनाया जाता है आगे बढ़ेंगे भारत में भारत के राष्टी धोज की डिजाइन किसने त्यार किया तो मैडम भी खाजी कामा जी न किया था आगे बढ़ेंगे सन सन अथार्सो पंद्रव में आत्मी सभा का गठन किसने किया मेरे दोस्तों अभी कुछन आया था राजा राम मुहन राय जी ने 400 466 कुछन ये चल लहा है तो राजा राम मुहन जाए सही जवाब हो जाएगा आत्मा आत्मी सभा का गठन चाभी भरी घड़ी में कौन सी उर्जा होती है मेरे दोस्तों तो जब चाभी हम घड़ी में भर जते हैं तो घड़ी कुछ दिन तक चलती रहती है वो होती है इस्तिती उर्जा ठिक आगे बढ़ेंगे प्रतिरोद का मातरक कौन होता है तो नहीं दोस्तों प्रतिरोत का मातरक ओम होता है क्या होता है ओम ओम का यह होता है अपका ऐसे कुछ बनता है उसका साइन आगे बढ़ेंगे 400 चलिए यह इसका साइन हो गया आगे बढ़ेंगे मेरे दोस्तों 489 कुश्चन देखेंगे 489 कुछ दिनका लिखा है फ्यूज की तार की इस पदार्थी बनी होती है तो टिन और सी से किमी से धातू से बनी होती है और ये तार बहुत ही हलका होता है जैसे ही लाइट कम या जादा होती है वो तार जल जाता है इलेक्टरान की खोज थामसन ने किया था गुर्तवा कर्सन के नियम किसने बताएं तो न्यूटन ने बताएं परमाडू बंग का अब इसकार किसने किया थो आटो हान ने किया था मेरे दोस्तों आगे बढ़ते हैं इलेक्टरिक हीटर की कुंडली किस धातू से बनाई जाती है मेरे दोस्तों इलेक्ट्रिक जो हीटर होता है उसकी कुंडी किस धादू से बनती है तो वो है आपका नाई क्रोम आगे बढ़ेंगे हैं चलिए में दोस्तों तो अब में दोस्तों यह आटोहान हो गया आगे बढ़ते हैं और 484 कुशन देखते हैं हेमेटाइट और मैगनेटाइट किसके आ लागू की गई मात्रकों की अंतराष्टी पद्धती किस वर्स लागू की गई मेरे दोस्तों तो यह लागू ही 1971 में आगे बढ़ेंगे 487 कुशन सर्वेंट आफ इंडिया सोसाइटी के स्थापना किस ने की थी तो वो की थी गोपाल कृष्ण गोखले जी ने किलापत आं इनना टैगोर जी ने सर्ज की जो उपाधी मिली थी वो लवटा दी थी किसी उपाधी मिली थी सर की उपाधी मिली थी उन्होंने उसे वापस कर दी कहा हमें नहीं चाहिए जलिया वाला बादे हत्या कांड के बाद आगे बढ़ेंगे 490 कुशन के तरफ मेरे दोस्तों और 4 सबसे ज्यादा जन्जंख्या वाला सहर है सफेद रख्त कण मतलब WBC सफेद रख्त कडिकाएं जिसे कहा जाता है का कारे क्या है तो वह रोगों से रोग से हमें बचाने का काम करती है रोग प्रती रोधक छमता होती वाली होती है तो चलेंगे आगे 492 कुशन की तरफ मेरे आ चुके हैं अर्थ सास्त का जनक कौन कहलाता है तो एडम इसमित को कहा जाता है बीजक की रशना संत कबीर दास ने कहा किया था चान्द वीबी कहां की सास्त सासिका थी तो चान्द वीबी सास्त थी अहमद नगर की आगे बढ़ेंगे 495 नमबर इंटरनेट दोरा संदेश भेजना क्या कहलाता है इमेल कहलाता है क्या कहलाता है इमेल कहलाता है आगे बढ़ेंगे 496 नमबर का कुश्चन मैराथन दोर की दूरी कितनी होती है मेरे दोस्तों 26 मिल 380 गज 26 मिल 380 गज होती है आगे बढ़ेंगे 497 नमबर का कुश्चन समुद्री जल से सुद जल किस द्वराप्रात किया जा सकता है तो मेरे दोस्तों अगर आवसन किया जाएगा तब वो खारे जल को बदला जा सकता है तुलबुल परियुजना किस नदी पर है तो जेलम नदी पर है कहां पर है जेलम नदी पर है तुलबुल परियुजना और लाश्ट सेकेंड कुश्चन देखेंगे मिरे दोस्तों 499 कुश्चन आपकी स्क्रीन पे आचुका है लोग सभा की बैठक आयुजित करने के लिए आप पेच्छित गर्द पूर्ती कोरम क्या है मिरे दोस्तों वो है आपकी एक बटे दस एक बटे दस है एक बटे दस और लाश्ट कुश्चन इस मरद इस इसका तो लाश्ट कुश्चन भारत में कौन से जलवायू पाई जाती है मिरे दोस्तों वो है कुस्ड कटी बंधी जलवायू मिरे दोस्तों ये पहली वीडियो पूरी हो चुकी है जिसमें 500 questions हम लोग cover कर चुके हैं अगर प्यार आपका मिला आप comment box में जरूर बताएगा हम अगली वीडियो भी लाने की कोशिस करते करें गए मेरे दोस्तों मेरे दोस्तों ऐसे ही एक वीडियो में 500 questions लाए थे और वो भी questions कैसे थे आपने देखा ही सब questions mix up से कुछ विग्यान कुछ इतिहास सबसे questions मेरे दोस्तों mix up से तो ऐसे ही क्लास मेरे दोस्तों आज आपने देखा कैसे हमने एक ही वीडियो में 500 questions वो भी सांदार questions सब तरीके के mix up questions हमने आपको कराया आपको आपके लिए ये फायदे के लिए कराय जा रहा है मेरे दोस्तों समय थोड़ा कम है इसलिए आपके पास समय नहीं हो तो आप इस वीडियो को देखके रपने तैयारी को आप और मजबूत कर सकते हैं मेरे दोस्तों आपका वीडियो में बने रहने के लिए